ऑनलाइन शॉपिंग की डील्स, डिस्काउंट और लूट ऑफर पाने के लिए फॉलो करें हमारे WhatsApp और Telegram चैनल को।
आज की इस वीडियो में हम HP कंपनी की दो प्रिंटर्स को कंपेयर करेंगे। पहला है HP का LaserJet 108W, दूसरा है HP LaserJet Pro P1108। ये दोनों ही प्रिंटर्स प्रिंटिंग करने के लिए लेज़र टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि ये दोनों ही Printer लेज़र Printer हैं। फंक्शनैलिटी की बात करें तो ये दोनों ही प्रिंटर्स ओनली प्रिंट कर सकते हैं, इसके अंदर आपको कोई स्कैनर नहीं मिलता है, इसलिए आप इसमें स्कैन और फोटोकॉपी नहीं कर सकते हैं। क्योंकि आजकल सभी के पास हाई क्वालिटी वाले स्मार्टफोन अवेलेबल हैं, इसलिए आप अपने डॉक्यूमेंट्स को मोबाइल से स्कैन करके इन प्रिंटर्स के जरिए प्रिंट्स निकाल सकते हैं। प्रिंट आउटपुट की बात करें तो दोनों ही printer black and white print करते हैं। डुप्लेक्स प्रिंटिंग फीचर की बात करें तो इन दोनों ही प्रिंटर्स के अंदर आपको डुप्लेक्स प्रिंटिंग का सपोर्ट नहीं मिलता है। अब बात करते हैं कि आखिर डुप्लेक्स प्रिंटिंग होता क्या है। ऐसे Printer जिनके अंदर डुप्लेक्स प्रिंटिंग का सपोर्ट नहीं होता है, उन प्रिंटर्स में पेपर के एक तरफ प्रिंट करने के बाद में आपको खुद अपने हाथों से उस पेपर को मोड़कर दोबारा Printer के अंदर लगाना पड़ता है, जिससे कि वो दूसरी तरफ भी प्रिंट कर सके। लेकिन डुप्लेक्स Printer के अंदर ये फीचर ऑटोमेटिक होता है, आपको अपने हाथों से पेपर को नहीं बदलना पड़ता, Printer खुद ही अपने आप उस पेपर को एक तरफ प्रिंट करने के बाद दोबारा Printer के अंदर ले जाता है और दूसरी तरफ भी प्रिंट करके आपको दे देता है। तो ये बहुत ही टाइम सेविंग फीचर है। तो जैसे कि आपको बता दिया गया है कि इन दोनों ही प्रिंटर्स के अंदर आपको डुप्लेक्स प्रिंटिंग का सपोर्ट नहीं मिलता है। अगर आप स्पेसिफिकली कोई डुप्लेक्स Printer ही बाय करना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां जाकर आप चेक कर सकते हैं। डिस्प्ले की बात करें तो इन दोनों ही प्रिंटर्स के अंदर आपको कोई डिस्प्ले नहीं मिलता है। कनेक्टिविटी की बात करें तो जो आपका पहला Printer है उसके अंदर आपको USB 2.0 और वाईफाई का सपोर्ट मिलता है और दूसरे Printer के अंदर आपको USB 2.0 का सपोर्ट मिलता है। इनपुट कैपेसिटी की बात करें तो दोनों ही प्रिंटर्स 150 शीट्स की इनपुट कैपेसिटी को सपोर्ट करते हैं। पेज साइज सपोर्ट की बात करें तो ये दोनों ही प्रिंटर्स काफ़ी सारे पेज साइज को सपोर्ट करते हैं, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। पेपर आउटपुट की बात करें तो दोनों प्रिंटर्स की क्षमता 100 शीट्स की है। मेमोरी की बात करें तो जो आपका पहला Printer है उसके अंदर आपको चौंसठ एम बी की मेमोरी मिलती है, वहीं दूसरे प्रिंटर्स की डिटेल्स not available है। प्रिंट पर मिनट की बात करें तो दोनों ही Printer आपके 11 से लेकर 20 पेजेस तक पर मिनट में प्रिंट कर सकते हैं। वेट की बात करें तो आपका पहला Printer 4.18 किलोग्राम का है, वहीं जो दूसरा Printer है वो 5.2 किलोग्राम का है। प्रिंट रेजोल्यूशन की बात करें तो दोनों ही प्रिंटर्स के रेजोल्यूशंस आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। टोनर कार्ट्रिज की बात करें तो जो पहला Printer है उसके अंदर HP का 1108 टोनर सपोर्ट करता है, वहीं जो दूसरा Printer है उसके अंदर HP का 88A black laser jet toner cartridge support करता है। इन दोनों ही प्रिंटर्स के पेज यील्ड की बात करते हैं, यानी यानी कि इन दोनों ही Printer के अंदर अगर आप फील्ड टोनर लगाएंगे तो आपको कितने पेजेस तक मिलेंगे, तो कंपनी क्लेम करती है दोनों ही टोनर कार्ट्रिज का जो पेज यील्ड है वो डेढ़ हज़ार पेजेस के लगभग का है। यहाँ पर यह बात जानना जरूरी है कि जो भी आपको ये नंबर बताए गए हैं ये I S O I E स्टैंडर्ड के आधार पर बताया गया है, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा एक पेज सेट किया गया है कि अगर इस पेज को आप प्रिंट करेंगे तो कितने पेजेस तक निकलेंगे। यहाँ पर यह बात समझना ज़रूरी है कि ये जो टेस्ट किया जाता है वो ऐसे पेपर पर नहीं किया जाता है जिसमें पूरा पेज भरा हुआ हो, बल्कि किसी पेज का एक स्पेसिफिक कवरेज एरिया तय किया जाता है, उसके बाद इस टेस्ट को किया जाता है। कॉस्ट पर पेज की बात करें, यानी कि एक पेज को प्रिंट करने में कितना खर्चा आने वाला है, तो अगर आप ओरिजिनल टोनर कार्ट्रिज का इस्तेमाल करने वाले हैं तो मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से आपको जो पहला Printer है उसमें आपको एक पेज तीन रुपये चालीस पैसे के लगभग का पड़ेगा। वहीं जो दूसरा Printer है उसमें आपको तीन रुपये सत्तर पैसे के लगभग का पड़ेगा। यहाँ पर यह बात ध्यान रखिए कि अगर आप ओरिजिनल टोनर लेते हैं तब आपका ये खर्चा आएगा, वरना अगर आप कोई जेनरिक कार्ट्रिज लेते हैं या फिर घर पर ही रिफिल करते हैं तो आपको ये खर्चा और भी ज़्यादा कम होने वाला है, क्योंकि इन दोनों प्रिंटर्स के जो ओरिजिनल टोनर कार्ट्रिज हैं वो पाँच हज़ार रुपये के लगभग के आते हैं। इसलिए अगर आप कोई कंपेटेबल टोनर यूज़ करेंगे तो आपका खर्चा बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएगा। ड्यूटी साइकिल की बात करें तो जो आपका पहला Printer है उसमें आपको दस हज़ार पेजेस का ड्यूटी साइकिल दिया गया है। वहीं जो आपका दूसरा Printer है उसमें आपको पाँच हज़ार पेजेस का ड्यूटी साइकिल दिया गया है। ड्यूटी साइकिल किसी भी Printer की क्षमता को मापने के लिए कंपनी के द्वारा बताया जाता है। मान लीजिए आपको ऐसा Printer चाहिए जिसमें आप मंथली पच्चीस हज़ार पेजेस तक निकाल सकें, तो ये Printer आपके लिए नहीं है। लेकिन, लेकिन अगर आपकी लिमिट इस क्राइटेरिया तक आती है जो कंपनी के द्वारा बताई गई है तो आप इस Printer को ले सकते हैं। रिकमेंडेड मंथली पेज वॉल्यूम की बात करें तो जो आपका पहला Printer है उसमें आपको सौ से लेकर डेढ़ हज़ार पेजेस का वॉल्यूम दिया गया है। वहीं जो आपका दूसरा Printer है उसमें आपको ढाई सौ से लेकर डेढ़ हज़ार पेजेस तक का रिकमेंडेड मंथली पेज वॉल्यूम दिया गया है। अब बात कर लेते हैं कि आखिर ये आर एम पी वी होता क्या है। Recommended monthly page volume company के द्वारा बताई गई एक प्रिंट क्वांटिटी की रेंज होती है जो ये बताती है कि हर महीने Printer कितनी पेजेस को हैंडल कर सकता है। और अगर आप उस रिकमेंडेड प्रिंट रेंज से ज़्यादा पेजेस को प्रिंट करते हैं तो इससे आपके Printer के लिए कुछ परेशानियां पैदा हो सकती हैं, जैसे कि Printer की ड्यूरेबिलिटी और परफॉर्मेंस में कमी आना, मेंटेनेंस की अधिक ज़रूरत पड़ना और प्रिंट क्वालिटी में अंतर आना। इस प्रकार की समस्या पैदा हो सकती है। आपको एक ऐसे Printer को चुनना चाहिए जिसका रिकमेंडेड मंथली पेज वॉल्यूम आपकी ज़रूरत के अनुसार हो। अगर आप हर महीने बहुत सारे पेजेस प्रिंट करते हैं तो आपको एक high recommended monthly page volume वाला Printer खरीदना चाहिए। तो यहाँ पर आपका जो पहला Printer है उसमें आपको 100 से लेकर डेढ़ हज़ार पेजेस तक का आर एम पी वी दिया गया है। वहीं जो आपका दूसरा Printer है उसमें आपको 250 से लेकर डेढ़ हज़ार पेजेस का आर एम पी वी दिया गया है। वारंटी की बात करें तो कंपनी के ऑफिशियल वेबसाइट्स पर दोनों प्रिंटर्स में आपको एक साल की वारंटी दी गई है। और प्राइस की बात करते हैं तो जैसा कि आपको पता है कि जो प्राइस आपको बताए जाते हैं वो घटते बढ़ते रहते हैं, इसलिए दोनों ही प्रोडक्ट की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दी गई है। वहां जाकर आप इनका लेटेस्ट प्राइस चेक कर सकते हैं और खरीदना चाहें तो खरीद भी सकते हैं। आप देख रहे हैं BestWale, यहाँ मिलता है आपको शानदार कंपेरिजन, बेहतरीन रिव्यू। ऐसी वीडियोस को पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इस वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल या डाउट मन में हो तो कमेंट करके पूछिएगा, हम कोशिश करेंगे उसका जवाब देने की। अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए। आपने हमें इतना वक्त दिया इसके लिए thank you.
Online shopping की डील्स, डिस्काउंट और लूट ऑफर पाने के लिए फॉलो करें हमारे WhatsApp और Telegram चैनल को।